तो भाई लोग आभी हम पेट्रोल बंप पेट डिजल डलवाने आए तो टेक्टर में भी डिजल डल रहा है उसके बाद हम जाएंगे खेत में तो पहले डिजल डलवाते है आप देख सकते हैं इदर चने लग रहा है खेत में अदल सीडिल चल रही है चने की और इस बार चने बो रहे हर बार हम घ्यूब होते हैं तो चने बोने का खास कारण यही है क्योंकि 100 निकलते हैं चने 25 निकल जाते हैं तो उसमें कवर हो जाता है तो आइस देख सकते हैं को आईश पता नहीं मेरा हाथ दर्द कर रहा है तो मुगयल सही से मैं पकड़नी पा रहा हूँ और आप देख सकते हैं सिडिल उधर चल गई है उस साइट और इदर चने भी प खेत में डाल रहे हैं तो गाई देख सकते हैं आप मेरे पीछे और गाईस आप देख सकते हैं सीडिल चल रही है और मेरा हाथ बहुत ज्यादा दर्दे कर रहा है मैं बता नहीं सकता इतना ज्यादा केमरा हिल रहा है दोनों आतों से पकड़ना पड़ा केमरा और सीडिल आप यह सो किल रही है कर और भाय लोग आप सपोर्ट नहीं कर रहे हो आज कल वियू पी नी आ रहे लाइक है निया आरहे अपको बता देने कोई नाराजगी हो तो व्लाइक कमेंट और सस्क्राइब कर दिया कर अपने भाई का चैनल समझके क्योंकि गाउ कावालक मैं चलते हैं अभी सीडिल पर बेढ़ेंगे कश सीडिल पे बेटना में को यह तक लगता सही निराएगा क्योंकि हालत उसमें खराब हो जाएगी तो सीडिल पे बेटना केंसल करते हैं लेकिन एक सेकेंड ओ मुरी मिया ये काग देख लिया ये क्या है टेक्टर के पीछे कौन सा पक्षी है ये अपने खेत में चने लग गए आप उनको पानी देने रोज सुबे से आना पड़ेगा तो पानी देने आएंगे वरोबर तो भाई लोग आप में लिए हालत देख सकते हो फिर भी मैं खंडवा जा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज्यादा जरूरी अर्जेंट काम याद आ गया तो खंडवा जाना बहुत ज्यादा जरूरी है तो चलते हैं खंडवा में तो गाईस हम बड़ी अस्पटाल में आ चुके हैं खंडवा में तो बड़ी अस्पटाल में इसलिए आए क्योंकि मोसी की तबियत बहुत ज्यादा खराब थी तो उनको देखने आना पड़ा एमर्जेंसी और अभी हम आ गए एक सोप पे क्योंकि विस्तुवे अभी जा र क्योंकि आख देखर रहें तो पता नहीं कुन सा बेक डिसाइट कर रहा है भी जुआ अच्छा तो लग रहा है अभी यही बेक फाइनल करेंगे सायद नहीं हमने वही वाला फाइनल कर लिया और विस्तुवे अभी पैमेंट कर रहें तो बेक कि